dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। शक्ति संतुलन और सामूहिक सुरक्षा की मान्यताएँ सैन्य प्रतिरोध के सिद्धांत पर आधारित होती हैं। हालाँकि शांति की स्थापना के लिए युद्ध की आवश्यकताओं को भी स्वीकार किए जाने से कोई परहेज नहीं दिखता। चीन की सामरिक, आर्थिक और राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं और आक्रामक व्यवहार ने एशिया प्रशांत क्षेत्र में युद्ध की आशंकाओं को बढ़ा दिया है। अब इस क्षेत्र के ऐसे देश भी परमाणु जखीरा और अत्याधुनिक हथियार बढ़ाने को मजबूर हो गए हैं, जो अब तक अपेक्षाकृत शांत समझे जाते थे। हाल में अमेरिका, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो रक्षा समझौता हुआ है, उसे ऑकस नाम दिया गया है। इस समझौते के अनुसार अमेरिका अपनी पनडुब्बी तकनीक ऑस्ट्रेलिया को देगा। जाहिर है, इसके बाद ऑस्ट्रेलिया की नौसेना दुनिया की उन चुनिंदा सैन्य शक्तियों की बराबरी में खड़ी होगी जो परमाणु हथियारों से सुसज्जित मानी जाती हैं। कई दशकों पहले अमेरिका ने यह तकनीक ब्रिटेन से भी साझा की थी। अब ऑस्ट्रेलिया उसका नया साझीदार बन गया है। ऑस्ट्रेलिया को लेकर अमेरिका का बढ़ता सैन्य सहयोग किसी सैन्य समझौते से बढ़कर इस समूचे क्षेत्र के लिए दूरगामी कदम नजर आता है। पिछले कुछ वर्षों में चीन को लेकर ऑस्ट्रेलिया बहुत मुखरता से सामने आया है। चीन ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा व्यापारिक साझीदार रहा है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने अपने राष्ट्रीय हितों की खातिर चीन को चुनौती देने से परहेज भी नहीं किया। इसकी शुरुआत 2018 में हुई थी, जब ऑस्ट्रेलिया दुनिया का ऐसा पहला देश बन गया जिसने चीनी कंपनी ख्याने के 5G नेटवर्क पर प्रतिबंध लगा दिया था। इसके बाद कोरोना महामारी को लेकर भी ऑस्ट्रेलिया ने विश्व समुदाय से यह मांग कर डाली कि वह कोरोना विषाणु की उत्पत्ति को लेकर चीन की भूमिका की जांच करें। चीन ने जब ऑस्ट्रेलिया पर दबाव बनाने की कोशिश की तो ऑस्ट्रेलिया ने पलटवार करते हुए न केवल चीन में रहने वाले वीगर मुसलमानों पर अत्याचारों को लेकर उसकी कड़ी आलोचना की, बल्कि उसकी महत्वाकांक्षी बेल्ट एंड रोड परियोजना से जुड़े दो समझौते भी रद्द कर दिए। गौरतलब है कि ऑस्ट्रेलिया क्वाड समूह का सदस्य है, जिसे चीन विरोधी माना जाता है। ऑस्ट्रेलिया और चीन के बीच गहराते विवाद के पीछे अमेरिका और इन दोनों देशों के एशिया प्रशांत क्षेत्र में आपसी हित हैं। ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा महाद्वीप है, जो दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है और उत्तर तथा पूर्व में प्रशांत महासागर और दक्षिण पश्चिम दक्षिण में हिंद महासागर से घिरा है। ऑस्ट्रेलिया और चीन आपस में समुद्री सीमाएं में साझा करते हैं। इसलिए ऑस्ट्रेलिया दक्षिण चीन सागर में चीन की दादागिरी से चिंतित है। उसे लग रहा है कि अगर हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन की पनडुब्बी सामरिक दबाव डालने के लिए घूम सकती है तो निश्चित ही यह भविष्य में पश्चिमी प्रशांत क्षेत्र में भी आ सकती है। ऑकस समझौते के बाद ऑस्ट्रेलिया अब परमाणु संचालित पनडुब्बियों का निर्माण करेगा। ये खास पनडुब्बियां महीनों तक पानी में रह सकती हैं और लंबी दूरी तक मिसाइलें दाग सकती हैं। फिर ऑस्ट्रेलिया में एटमी पनडुब्बियों की मौजूदगी दक्षिणी गोलार्ध में अमेरिकी प्रभाव को बढ़ाने में भी मददगार होगी। पिछले एक दशक में अमेरिका ने एशिया प्रशांत क्षेत्र में चीन का सामना करना के उद्देश्य से कई कदम उठाए हैं। इस दृष्टि से क्वाड समूह के गठन और सक्रियता के बाद अब ऑकस बेहद खास माना जा रहा है। यह विशुद्ध सैन्य समझौता है। क्वाड देशों के आपसी हितों के इतर अमेरिका के हालिया रुख को बेहद आक्रामक माना जा रहा है। इसका कारण यह भी है कि क्वाड के सदस्य जापान और भारत चीन के खिलाफ उस मुखरता से सामने नहीं आए जैसे तेवर ऑस्ट्रेलिया ने दिखाए। हालाँकि इसके पीछे भारत की अपनी क्षेत्रीय और सामरिक मजबूरियाँ रही है। वह अमेरिका से मजबूत संबंध तो चाहता है, लेकिन रूस और ईरान जैसे धुर अमेरिका विरोधी देशों में भी रिश्ते सामान्य हैं। वहीं जापान अपने आर्थिक हितों को लेकर ज़्यादा प्रतिबद्ध नजर आता है, जिसमें उसकी चीन से आर्थिक साझेदारी शामिल है। जाहिर है अमेरिका के लिए इस क्षेत्र में ऑस्ट्रेलिया ऐसा खास देश बन गया है, जो चीन को लेकर लगातार आक्रामक रुख अपना रहा है। अमेरिका की नज़र हिंद प्रशांत क्षेत्र के रणनीतिक और आर्थिक महत्व पर भी है। इस क्षेत्र में चीन ने कई देशों को चुनौती देकर विवादों को बढ़ाया है। चीन वन बेल्ट वन रोड परियोजना को साकार कर दुनिया में अपना प्रभुत्व स्थापित करना चाहता है और उसके केंद्र में हिंद प्रशांत क्षेत्र की अहम भागीदारी है। चीन पाकिस्तान को बढ़ती साझेदारी ने भी समस्याओं को बढ़ाया है। चीन पाकिस्तान के ग्वादर बंदरगाह का प्रमुख भागीदार है। श्रीलंका का हम्बनटोटा बंदरगाह, बांग्लादेश का चटगांव बंदरगाह, म्यांमार की सीतवे परियोजना सहित मालद्वीप के कई निर्जन द्वीपों पर चीनी कब्जे से भारत की सामरिक और समुद्री सुरक्षा संबंधी चुनौतियाँ बढ़ गई हैं। गौरतलब है कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में अड़तीस देश शामिल हैं, जो विश्व के कुल सतह क्षेत्र का चवालीस फीसद, कुल आबादी का पैंसठ फीसद, कुल जीडीपी का बासठ फीसद और विश्व के व्यापार में छियालीस फीसद करते हैं। हिंद प्रशांत क्षेत्र से जुड़े बंदरगाह दुनिया के सर्वाधिक व्यस्त बंदरगाहों में है। इसके अंतर्गत एक महत्वपूर्ण क्षेत्र दक्षिण चीन सागर आता है। दक्षिण चीन सागर का इलाका हिंद प्रशांत महासागर और प्रशांत महासागर के बीच है और चीन, Taiwan, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Brunei और फिलीपींस से घिरा हुआ है। यहाँ कई आसियान देशों के साथ चीन का विवाद है, लेकिन चीन पर आर्थिक निर्भरता के चलते अधिकांश देश चीन को चुनौती देने में नाकाम रहे हैं।
जहां तक सवाल है भारत का तो चीन को लेकर भारत की चिंताएं किसी से छिपी नहीं है। भारतीय नौसेना में इस समय एकमात्र आईएनएस अरिहंत परमाणु पनडुब्बी ही तैनात है। इससे पहले रूस से किराए पर ली गई आईएनएस चक्र परमाणु पनडुब्बी ही तैनात है। इससे पहले रूस से किराए पर ली गई आईएनएस चक्र परमाणु पनडुब्बी भारतीय समुद्री क्षेत्र की रखवाली करती थी। अभी तक भारत समुद्री सुरक्षा को लेकर काफी हद तक रूस पर निर्भर रहा है। चीन का बढ़ता रक्षा बजट भारत के लिए चिंता का बड़ा कारण है। चीन ने बैलिस्टिक मिसाइलों के लिए भारी निवेश किया है। समाप्त।